वैश्विक स्तर पर लोकतंत्र को एक शासन प्रणाली के रूप में भारत ने स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद माना और उस पर व्यवहार करना आरंभित किया। जब स्वतंत्रता प्राप्ति हुई उस समय लोगों को बहुत ज़्यादा हिंसा, आशाएं, आकांक्षाएं सब थीं और राष्ट्रीय स्तर पर कॉम्पिटेंस की अगर बात करें तो बहुत ज़्यादा था नहीं। कुछ वैज्ञानिक कहते हैं कि कार्बन मोनोऑक्साइड को मॉनिटर करने के लिए कुछ इक्विपमेंट आए, वो भी मॉनिटरिंग सही से नहीं कर रहे हैं, इसकी क्षमता भी हमारे पास नहीं थी। तो स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद के अगर दिनों को देखें तो आज तक भारत ने मंगलयान जब छोड़ा तो विश्व ने माना कि सबसे सस्ती अंतरिक्ष प्रणाली भारत दे सकता है। भारत ने चौमुखी विकास किया है। स्पेलबी कंपटीशन में अमेरिका में अक्सर भारतीय बच्चे पुरस्कृत होते हैं, अक्सर लीडर रह रहे हैं और विश्व का ऐसा कोई भी ज्ञान विज्ञान का क्षेत्र नहीं है जहां भारतीय अपना सफल योगदान न कर रहे हों। लोकतंत्र एक बहुत ही अच्छी प्रणाली है। पिछले 5 साल में शायद पहली बार बहुमत से भारतीय जनता पार्टी, जो 30 साल पुरानी पार्टी है, वो पूर्ण बहुमत के साथ सत्ता लेकर आई। एक अल्टरनेटिव मॉडल देने का इसने प्रयास किया और जैसा कि प्रधानमंत्री कहते रहते हैं, उनसे अगर छन के देखी जाए तो परिश्रम को महत्ता, पराक्रम को महत्ता, राष्ट्रीय स्तर पर अभय को महत्ता, आतंकवाद को पराजित अभय ही कर सकता है। अभय एक जीवन मूल्य है भारतीय संस्कृति का। अगर अभय का जीवन मूल्य स्थापित हो जाता है तो आतंकवाद कभी सफल नहीं हो सकता। अभय एक दुख जो है भारतीय परिवेश में वो है परस्पर सम्मान का। तो परस्पर सम्मान खासकर राजनीति में बहुत ज़्यादा घटता जा रहा है। बाकी सारी चीज़ें मैं बौद्धिक के स्तर पर कह रहा हूँ, बौद्धिकता के स्तर पर कह रहा हूँ। सड़क, बिजली, पानी, ये चुनौतियाँ, कानून और व्यवस्था, ये चुनौतियाँ सब दूर हो जाएंगी यदि हम पुनः प्रतिष्ठित करें परिश्रम को, वैयक्तिक पराक्रम को, परस्पर सम्मान को और अभय के जीवन मूल्य को, जो उपनिषद से हमें आसानी से प्राप्त हैं। वैचारिकता के धरातल पर इससे अच्छी और कोई चीज़ नहीं हो सकती। लोकतंत्र के इस महापर्व पर Kashi के सभी लोगों को मैं अपील करता हूं कि पूरी शिद्दत से, पूरी गंभीरता से सबसे अच्छे प्रत्याशी जो उन्हें लगे उन्हें चुने वोट दें, बहुत संख्या में दें और भौतिक सुख सुविधाओं को ध्यान में ना रखते हुए भी वोट दें। थोड़ा तकलीफ सहें, क्योंकि बहुत मुश्किल से, बहुत तकलीफ से वोट देने का अधिकार हमें प्राप्त हुआ है। लोगों ने अपने घर, तन, मन, धन सब निछावर किया, तब यह अधिकार आया है। इसके प्रति जागृत रहें। धन्यवाद।